जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों रात का एक बजे है, बाहर बारिश हो रही है और हम लोग शुरू कर रहे हैं ब्रॉन्स्टेड का अम्ल क्षार सिद्धांत आयनिक साम्य अवस्था का। बच्चों ये अगला वीडियो है। पिछले वीडियो में हमने आर्नियस का अम्ल क्षार सिद्धांत आपके साथ डिस्कस किया था, तो आज हम लोग सीखेंगे ब्रॉन्स्टेड का अम्ल क्षार किसे कहते हैं। वह रासायनिक पदार्थ जो H plus प्रदान करता है ब्रॉन्स्टेड अम्ल कहलाता है, परंतु जो पदार्थ यह H plus ग्रहण करता है ब्रॉन्स्टेड क्षार कहलाता है। सर मुझे स्पष्ट नहीं हुआ, चिंता मत कीजिए, स्पष्ट करा के ही आपको भेजेंगे उदाहरण के साथ। बच्चों आप देख सकते हैं उपरोक्त उदाहरण में HCl अमोनिया के साथ अभिकृत हो रहा है और बना रहा है NH4 और Cl माइनस। ये कैसे संभव है? ये संभव तभी है जब HCl एक H प्लस का त्याग कर दे और NH3 उसको ग्रहण कर ले, तो NH3 जब H प्लस को ग्रहण करेगा तो ये NH4 प्लस में परिवर्तित हो जाएगा और HCl H प्लस त्याग करने के बाद, निष्कासित करने के बाद Cl माइनस में परावर्तित हो जाएगा। कुछ स्पष्ट हुआ? तो H प्लस देने वाला कौन? HCl। H प्लस लेने वाला कौन? अमोनिया। तो H प्लस जो देता है वह ब्रॉन्स्टेड अम्ल कहलाता है, जो H प्लस लेता है वह ब्रॉन्स्टेड क्षार कहलाता है। अभी हो सकता है कि कुछ बच्चों को यह स्पष्ट ना हुआ हो तो एक उदाहरण और बनता है। यहाँ पे देखिए NH3 जो है NH4 प्लस में परिवर्तित हो रहा है जल के साथ क्रिया करके, और जल जो है वो परिवर्तित हो रहा है OH माइनस में। संभव कैसे है? जब H2O एक H प्लस को त्याग देगा तो बदल जाएगा OH माइनस में, और उस H प्लस को ग्रहण किया अमोनिया में तो बन गया है अमोनियम आयन NH4 प्लस में। यानी देने वाला कौन? H प्लस देने वाला कौन? H2O। H प्लस लेने वाला कौन? अमोनिया। बिल्कुल सही। अर्थात H2O हमारा यहाँ ब्रॉन्स्टेड अम्ल है और NH3 यहाँ पे ब्रॉन्स्टेड क्षार है। अब तो स्पष्ट हो गया होगा बच्चों। तो बच्चों सारांश क्या हुआ? सारांश ये है कि कोई भी प्रोटॉन दाता ब्रॉन्स्टेड अम्ल जबकि प्रोटॉन ग्राही पदार्थ ब्रॉन्स्टेड क्षार कहलाता है। जैसे उपरोक्त अभिक्रिया में NH3 ने H प्लस ग्रहण किया तो यह है ब्रॉन्स्टेड क्षार, और यहाँ पे H प्लस दाता था H2O तो यह कहलाया ब्रॉन्स्टेड अम्ल। बच्चों अब बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ब्रॉन्स्टेड अम्ल से जुड़ा हुआ है, जिसका नाम है sanyugmi aml char युग्म। यहाँ पे हम लोग विभिन्न अभिक्रियाओं में अम्ल और क्षार के जोड़े बनाते हैं, युग्म बनाते हैं, और चूंकि ये दोनों एक H प्लस से संबंधित होते हैं, जुड़े रहते हैं, एक H प्लस का इनमें अंतर होता है, इसलिए इनको sanyugmi aml char युग्म कहा जाता है। स्पष्ट कराऊंगा उदाहरण के साथ। बच्चों इस उदाहरण में देखिएगा, इस अभिक्रिया में एसिटिक अम्ल जो है जल के साथ अभिकृत होकर H3O प्लस और C S three C O O minus देता है। कैसे संभव है? ये तब संभव है जब हमारा ये एसिटिक अम्ल एक H plus का त्याग कर दे, निष्कासित कर दे, तो ये बदल जाएगा C S three C O minus में, और उस H plus को ग्रहण कर लिया H two O, तो ये बदल जाएगा एच थ्री ओ प्लस में। सर कुछ स्पष्ट हुआ? प्रोटॉन दाता है एसिटिक अम्ल, प्रोटॉन ग्राही है H2O, तो ये हमारा यहाँ पे अम्ल है, ये हमारा क्षार है। लेकिन, लेकिन यहाँ पे बहुत कुछ है इस अभिक्रिया में जो बनने वाले उत्पाद आपको दिखाई दे रहे हैं ये भी जोड़े जाएंगे अभिकारकों से, तब बनेगा इनका युग्म। कैसे, आइए देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एसिटिक अम्ल ने H plus का त्याग किया और परिवर्तित हो गया एसिटेट एनायन में, ऋणायन में। तो यहाँ पे इस एसिटिक अम्ल एक का यह बनने वाला क्षार एक है, और जब हम लोग इस दोनों का संबंध देखते हैं तो यह कहलाता है sanyugmi aml char युग्म। क्लियर है, ये दोनों आपस में कहलाएंगे sanyugmi aml char युग्म। अब आप देखिए H2O ने H plus लिया है तो बन गया है H3O plus, ये कहलाएगा क्षार क्योंकि इसने लिया है, पहला क्षार है, और इससे बनने वाला पदार्थ होगा अम्ल दो। तो जब इस क्षार और इस अम्ल को एक साथ अध्ययन करेंगे तो ये कहलाएगा संयुग्मी क्षार अम्ल या क्षार अम्ल संयुग्मी युग्म। क्लियर है आपको, क्योंकि इन दोनों में H plus का अंतर है। ध्यान से देखिए, इन दोनों में भी H plus का अंतर है। बच्चों अब यहाँ पे नोट है, ध्यान रखिएगा, दो नोट आएंगे। पहला नोट ये है कि किसी पदार्थ से जब आप H plus निकाल देते हैं तो जो भी कुछ वहां पे आपको प्राप्त होगा वह संयुग्मी क्षार कहलाएगा। अगर कोई पदार्थ H plus ले लेता है तो जो भी आपको प्राप्त होगा वह संयुग्मी क्षार होगा। ये अभिक्रिया इसी नोट के ऊपर आधारित है, थोड़ा सोचिएगा आपको स्पष्ट होगा। अब लेते हैं बच्चों नोट टू, sanyugmi aml char में एक प्रबल तो दूसरा दुर्बल होगा। बच्चों यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जब आप यहाँ पे sanyugmi aml char के जोड़े बनाएंगे तो वहां पर एक प्रबल होगा और जो उससे बनने वाला होगा वह दुर्बल होगा। कैसे, उदाहरण के साथ स्पष्ट करता हूं मैं आपको। बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने दो उदाहरण लिए, एक एसिटिक अम्ल का, दूसरा H2SO4 का। सब लोग जानते हैं एसिटिक अम्ल जो होता है दुर्बल अम्ल होता है, तो ये जब H plus का निष्कासित करता है, माइनस का मतलब होता है निष्कासन, त्यागना, तो इसने H plus को बाहर निकाला है और जो H plus का दाता होता है वह अम्ल कहलाता है। एसिटिक अम्ल जो है ब्रॉन्स्टेड अम्ल है लेकिन दुर्बल है, और जो इससे बनेगा एसिटेट ऋणायन C S three C O minus, यह संयुग्मी क्षार होगा इस अम्ल के लिए, लेकिन यह प्रबल होगा क्योंकि इस क्षार का जो अम्ल था वह दुर्बल था, अर्थात दूसरे वाला जो बना है वह प्रबल होगा ही होगा। अब यहां पर देखिए सबको पता है, पूरे जगत को पता है कि H2SO4 जो होता है वह प्रबल अम्ल होता है। जब ये H plus का त्याग करेगा तो HSO4 फोर माइनस बनेगा। इस अम्ल का यह संयुग्मी क्षार होगा, लेकिन चूंकि इस संयुग्मी क्षार का जो अम्ल है जिससे ये बना है क्षार, वह अम्ल प्रबल था, अर्थात यहाँ पे बनने वाला संयुग्मी क्षार दुर्बल होगा। तो बच्चों अब यहाँ पे ये जानना जरूरी है कि जो हमने ब्रॉन्स्टेड अम्ल क्षार सिद्धांत पढ़ा है, क्या इसमें कोई कमी या दोष है? हाँ सर, इसमें है। यह सिद्धांत H plus के आदान प्रदान पर आधारित है। अभी आपने देखा उदाहरण के साथ कि यहाँ पर ब्रॉन्स्टेड अम्ल और क्षार की जो पुष्टि होती है वह H plus के त्यागने से और केवल ग्रहण करने से होती है। बाकी चीजों का यहाँ पे कोई महत्व नहीं होता है। यह A L C L three, B C L three, B F three, S O two, S O three जैसे पदार्थों की अम्लता को स्पष्ट नहीं करता है। बच्चों ये सारे के सारे उदाहरण जो है अम्लीय प्रकृति वाले होते हैं, लेकिन ब्रॉन्स्टेड अम्ल क्षार इसको स्पष्ट नहीं कर पाता है। यह धात्विक ऑक्साइड जैसे C A O, N A two O आदि की क्षारकता को स्पष्ट नहीं करता है। बच्चों ध्यान रखिए, ब्रॉन्स्टेड का एक दोष ये भी है कि जितने भी धातु ऑक्साइड होते हैं वह सब क्षारीय प्रवृत्ति वाले होते हैं, लेकिन उनकी क्षारकता को यह कभी भी स्पष्ट नहीं करता, उनकी पुष्टि नहीं करता है कि वह क्षारीय प्रकृति वाले हैं। तो बच्चों आज हमने सीखा ब्रॉन्स्टेड का अम्ल क्षार सिद्धांत। ब्रॉन्स्टेड अम्ल क्या होता है, ब्रॉन्स्टेड क्षार क्या होता है, आप पहचान पाएंगे, बिल्कुल पहचान पाएंगे H plus के आदान और प्रदान के आधार पे। दूसरा हमने सीखा sanyugmi aml char युग्म का बनाना, उनकी पहचान करना कि सर एक अभिक्रिया में कौन किसका संयुग्मी अम्ल या क्षार होगा, और सर उसमें हमेशा एक प्रबल होगा तो दूसरा दुर्बल होगा। क्लियर है आपको? और लास्ट में हमने सीखा ब्रॉन्स्टेड अम्ल क्षार सिद्धांत की कमियां या दोष जिनका निराकरण नहीं कर पाया था आर्नियस, ब्रॉन्स्टेड भी कुछ चीजों को स्पष्ट नहीं कर पाया, और इसीलिए बाद में हमारा तीसरा आधुनिक सिद्धांत आया जिसको बोलते हैं लुईस अम्ल क्षार सिद्धांत, वो हम लोग पढ़ेंगे अगले वीडियो में। तो उम्मीद है बच्चों ये सब आपको स्पष्ट हुआ होगा।